दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें normal monitor और gaming monitor के बारे में बताया था कि जो कमी हमें normal monitor में face करना को मिलती है वो gaming monitor उसे कैसे दू करता है खेर ये तो थी आपकी choice कि आप एक normal user है या gamers जिसे gaming monitor की need हो और दोस्तों आज हम बात करने वाले उनी monitors के पैनल के बारे में जब भी हम monitor buy करने के लिए जाते हैं तो हमें इन points को दिमाग में रखके buy करना चाहिए क्योंकि ये पैनल की problem हर बंदे को prefer करती है दोस्तों monitor के पैनल तो बहुत ही category में divide होते हैं लेकिन जो सबसे ज़्यादा यूज होते हैं वो है IPS panel, TN panel और VA panel दोस्तों monitor के जितना भी खेल होते हैं वो इनी panels पर depend होता है है guys मैं राना सिंग और आप देख रहे हैं The Tech of India और आज कि इस वीडियों लोग बात करने वाले है IPS panel, TN panel और VA panel के बारे में तो वीडियो को लास्ट तक जो देखेगा और हाँ अगर आप मेरे इस चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं हमारे monitor के सुरुवात CRT से हुई थी यानि cathode ray tube से जो की देखने ने बहुती चौड़े से होते हैं और हैवी से और आज टेक्नोलोजी इतनी अपग्रेड हो गई है कि हमें घर के नॉर्मल LED TV में भी VGA और HDMI केबल का सपोर्ट देखनों को मिल जाता है जिससे कि हम उन WS को CPU में connect करके monitor की तरह यूज़ कर सकते हैं अब जैसे जैसे टेक्नोलोजी अपग्रेड होती गई हमारी डिमांड भी उससे तरह बढ़ती गई अब हमें एक ऐसा monitor चाहिए जिसके color accuracy better हो response time कम देखनों को मिले और refresh rate भी अच्छा देखनों को मिले अब भाई इतना कुछ हमें एक monitor में तो मिल नहीं सकता इसलिए market में हमें different type of panel के monitor देखनों को मिलते हैं एक panel की disadvantage दूसरे panel की advantage है दूसरे panel की disadvantage तीसरे panel की advantage है चलिए जानते हैं पहले panel के बारे में जो कि है IPS panel यानि in plane switching भाई इन panels की display quality टॉप लेवल की होती है इस panel की image quality, color accuracy, सब कुछ best से भी best होता है और इनका viewing angle भी best होता है मतलब की अगर हम 178 degree angle से twist होकर भी देखेंगे तो हमें वैसा ही देखेंगा जैसे हम front से देख रहे हो IPS panel Adobe RGB जैसे professional color space technology को अच्छे से support करने की हिम्मत रखता है IPS panel के monitor market में बहुत ही costly available होते हैं इन monitors का response time जादा देखने को मिलते हैं मतलब की 6 से 16 milliseconds का और refresh rate भी हमें कम देखने को मिलता है इस panel के monitor जादा तर वो लोग यूज़ करते हैं जिने जादा से जादा graphics पर work करना होता है जैसे की video editing या फिर photo editing या फिर वो लोग prefer करते हैं जिने ऐसी application पर work करना होता है जिसका color एकदम accurate produce हो IPS panel में बहुत तरह के variation include होते हैं जैसे SIPS, HIPS, EIPS, PIPS और PLS ये सारे variation एक दूसरे के similar होते हैं बस 19 से 20 का फर्क होता है अब चलिए बात कर लेते हैं हमारी next panel की जो की है TN panel यानि twist-tech pneumatic panel ये panel market में बहुत ही cheap cost पे available होते हैं इन panels के refresh rate हमें ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिल जाता है यानि 120 Hz से 144 Hz का इन monitors का response time भी हमें कम से कम देखने को मिल जाता है यानि 2 से 5 millisecond का और इन monitors से हमें game खेलते time lagging जैसे कोई भी problem face करने को नहीं मिलती जिससे की game बहुत ही smooth चलता है इस panel की disadvantage यह भी है कि यह panel 6 bit के होते हैं जिससे की यह पूरे 16.7 million color को display करवाने में problem करता है और इस panel के viewing angle भी अच्छा देखने को नहीं मिलता है यह panel special उन लोगों को prefer करता है जो gamers होते हैं gamers को viewing angle से कुछ मतलब नहीं होता है बस सामने बैठके game पर focus करना होता है और उन्हें इन panel में refresh rate भी अच्छा देखने को मिल जाता है और response time भी कम से कम देखने को मिल जाता है देखा जाए तो जो problem हमें IPS panel में face करने को मिलती थी उसका improvement हमें TN panel में देखने को मिला दोस्तो चलिए बात कर लेते हमारे अगले panel की जो की है VA panel दोस्तो VA panel हमारे IPS और TN panel की बीच में stand करता है इस panel का viewing angle और color accuracy हमारे TN panel से better होती है VA panel का high contrast ratio बाकी दोनों panel से बहुत अच्छा होता है इन monitors का response time भी ठीक होता है और input lag की थोड़ी बाद problem face करने को मिल जाती है साथ ही में इस panel में हमें color shifting की भी problem face करने को मिल जाती है यह monitor वो लोग यूज़ करते हैं जिने movies देखनी है, content लिखना है और याफिर वो लोग जिनके लिए response time से ज़्यादा image quality importance रखती है अब चलिए बात कर लेते कि आपको कौन सा monitor prefer करेगा अगर आप एक graphical application पर work करते हैं आपको refresh rate और response time से ज़्यादा color accuracy importance देती है तो आपके लिए IPS panel के monitor prefer करेंगे और वहीं अगर आप एक gamer है आपको color accuracy से ज़्यादा response time और refresh rate ज़्यादा importance देता है तो आपको TN panel के monitor prefer करेंगे और वहीं अगर आप एक budget segment पर monitor purchase करना चाते हैं जहाँ पर आपको IPS के भी advantage मिले और TN panel के भी advantage मिले तो आप VA panel के साथ जा सकते हैं I hope आपको यह मेरी वीडियो अच्छे लगी है तो please वीडियो को like कर दिजेगा Thank you